लखनादौन पुलिस और वन अमले की कार्रवाई, कछुए की तस्करी करते नरसिंहपुर के छह लोगों को किया गिरफ्तार, नरसिंहपुर जिले के हैं सभी आरोपी। मध्य प्रदेश के सिवनी जिले के लखनादौन थाना अंतर्गत जबलपुर रोड बाईपास में एक कछुआ की तस्करी करते छह लोगों को पुलिस गिरफ्तार किया है और उन्हें वन विभाग के हवाले किया है। जानकारी के अनुसार नरसिंहपुर जिले से छह लोग कछुआ लेकर लखनादौन पहुंचे थे और जबलपुर रोड बाईपास के पास उसे बेचने की फिराक में थे। तभी पुलिस और वन विभाग की टीम ने दबिश देकर उन्हें पकड़ लिया। पकड़े गए आरोपियों में आशीष पिता प्रकाश चंद श्रीवास्तव, पवन पिता नरेश सकवार, वीर सिंह पिता हल्के प्रसाद ठाकुर, अकील अहमद पिता हबीब कुरैशी, राकेश पिता हल्के प्रसाद जाटव शामिल हैं, जिनमें पांच लोग निवासी करेली जिला नरसिंहपुर व शरद पिता रामप्रसाद जाटव निवासी अजंसिया गाडरवाड़ा के हैं। वन विभाग की ओर से पकड़े गए छह आरोपियों के विरुद्ध वन्य जीव संरक्षण अधिनियम के तहत मामला पंजीबद्ध कर विवेचना की जा रही है। ये कार्रवाई वन विभाग के एसडीओ गोपाल सिंह के मार्गदर्शन में की गई, जिसमें फॉरेस्ट गार्ड गुमास्ता राजकुमार पटेल का विशेष योगदान रहा। बताया जाता है कि अंधविश्वास के चलते वन्य जीव कछुआ जैसे कई प्रजातियों के जीव जंतुओं की तस्करी की जाती है और ऐसा मानना है कि कछुआ की मदद से सट्टा का नंबर निकाला जा सकता है। इसी अंधविश्वास के चलते कछुआ के दाम लाखों रुपए में है, जिसके चलते इसकी तस्करी हो रही है। संभावना जताई जा रही है कि अंधविश्वास के चलते ही नरसिंहपुर से ये छह लोग कछुआ बेचने या अन्य उद्देश्य से लखनादौन पहुंचे थे, जिसकी जानकारी लगने पर वन विभाग और पुलिस विभाग की टीम के द्वारा कार्यवाही करते हुए इन्हें कछुआ के साथ रंगे हाथों पकड़ लिया गया।